नमस्ते फ्रेंड्स, आप सभी का COMPETITIVE EXAM MASTER चैनल पर स्वागत है। आज हम 29 दिसंबर 2018 के करेन्ट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। कृपया इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए हम 28 दिसंबर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की रिवीजन करते हैं। देश का 25वां उच्च न्यायालय किस राज्य में अपना कामकाज शुरू करने वाला है? उत्तर है आंध्र प्रदेश में। भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी इंटरनेशनल स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तर है मुंबई, महाराष्ट्र में। चैंपियंस ऑफ चेंज पुरस्कार से किस मुख्यमंत्री को सम्मानित किया गया? उत्तर है मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 106वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ करने वाले हैं? उत्तर है पंजाब के फगवाड़ा में। किस पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान को ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया है? उत्तर है रिकी पॉन्टिंग को। किसने इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ के डिप्टी चीफ के रूप में पदभार संभाला है? उत्तर है एयर मार्शल राजीव सचदेवा ने। Infrastructure leasing and financial services limited के डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उत्तर है विजय कुमार जी को। कूनो वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? उत्तर है मध्य प्रदेश में। तो चलिए अब हम 29 दिसंबर 2018 के करेन्ट अफेयर्स को डिस्कस करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भूटान की 12वीं पंचवर्षीय योजना के लिए भूटान को कितने करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता की घोषणा की है? उत्तर है 4500 करोड़ रुपए। भूटान की नई पंचवर्षीय योजना 2018 में शुरू हुई और यह 2022 तक जारी रहेगी। भूटान के प्रधानमंत्री है डॉक्टर लोताय शेरिंग और राजधानी है थिम्पू और मुद्रा है भूटानी नगुलतरम। 26 दिसंबर 2018 को नई दिल्ली में आयोजित Mrs India my identity beauty pageant 2018 के फाइनल में मिसेज इंडिया 2018 का खिताब किसने जीता है? उत्तर है मध्य प्रदेश की दिव्या पाटीदार जोशी ने। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, मुख्यमंत्री है कमलनाथ जी और राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। 26वीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तर है ओडिशा के भुवनेश्वर में। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने भुवनेश्वर में इसका उद्घाटन किया। इसमें 10 एशियाई और 7 खाड़ी देशों के 800 छात्र भाग ले रहे हैं। इस वर्ष का विषय है science, technology and innovations for clean, green and healthy nation. Odisha की राजधानी है भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक जी और राज्यपाल है गणेशी लाल जी।
किसने भारत के मुख्य मुक्केबाजी कोच के रूप में पद संभाला है? उत्तर है सीए कटप्पा ने। द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता सीए कटप्पा ने चल रहे राष्ट्रीय कैंप में भारत के मुख्य मुक्केबाजी कोच के रूप में पदभार संभाला है। किस राज्य सरकार ने टिहरी झील में सी प्लेन चलाए जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? उत्तर है उत्तराखंड सरकार ने। उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून, मुख्यमंत्री है त्रिवेंद्र सिंह रावत और राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने राज्य में चलाए जा रहे सभी चाइल्ड केयर संस्थानों का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा की है? उत्तर है जगन्नाथ आश्रम। हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़, मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर और राज्यपाल है सत्यदेव नारायण आर्य। बारहवां वार्षिक भारतीय उपमहाद्वीप निर्णय विज्ञान संस्थान सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? उत्तर है मुंबई में। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य शिक्षाविदों, शोधकर्ताओं और चिकित्सकों को अनुसंधान का प्रसार करने के लिए एक मंच प्रदान करता है, जो निर्णय लेने के क्षेत्र में चुनौतियों, अवसरों, उभरती रणनीतियों और विश्लेषणात्मक उपकरणों में अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। केंद्रीय मंजूरी और निगरानी समिति की इकतालीसवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? उत्तर है नई दिल्ली में। शौकत मिर्जियोवेव को एशिया जर्नलिस्ट एसोसिएशन द्वारा 2018 के लिए एशियन ऑफ द ईयर नामित किया गया है। वह किस देश के राष्ट्रपति है? उत्तर है उज्बेकिस्तान के। किसे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? उत्तर है संजय सेठी जी को। तो चलिए अब हम जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? उत्तर है प्रोफेसर अमर्त्य सेन को। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? उत्तर है अकबर बादशाह। अमृतसर शहर की स्थापना किसने की? उत्तर है गुरु रामदास जी ने। गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? उत्तर है लाला हरदयाल। सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की थी? उत्तर है गुरु अंगद देव जी ने। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।